Hello students, this is video number 5 of laws of motion and this is the second video on constraint motion. Let's see it. आप ध्यान से देखना ज़रा, एक बात आपको समझाता हूँ। ये आपकी पुली है एक, दिस इज अ पुली, इसके साथ ये एक रोप जैसी है जो लटक रही है। यू हैव सीन पुली, अम, अ, कुएँ के साथ पानी खींचते हैं तो एक पुली के साथ आपका, अ, रोप ऊपर की तरफ आती है। This is actually pulley. I hope कि आपने देखी होगी कि ये जो बी, ए ब्लॉक है ये नीचे की तरफ अगर मैं इसको खींच रहा हूँ, हम्म, विद वेलोसिटी वी ए, तो ऑब्वियस है कि ब्लॉक बी जो है वो ऊपर की तरफ जाएगा। और इधर से मुझे क्लियरली नजर आ रहा है एक चीज़ क्या, और जितना देखो एक बात और, अगर ये, अगर मैं इसको 2 सेंटीमीटर नीचे खींचूं तो ये 2 सेंटीमीटर ऊपर जाएगा। अगर मैं इसको 2 सेंटीमीटर एक सेकंड में नीचे खींचूं तो दूसरा वाला 2 सेंटीमीटर एक सेकंड में ऊपर जाएगा। यानी कि दोनों की वेलोसिटीज बराबर हैं, लेकिन मैग्नीट्यूड्स, डायरेक्शन आपको क्लियर कट नजर आ रही है कि बराबर नहीं है, मैग्नीट्यूड लेकिन बराबर हैं। तो पहली बात तो मैं ये लिखूंगा V A equal to V B, लेकिन माइनस साइन के साथ। इतनी बात हमें क्लियर होनी चाहिए। This is the second case. अब इस केस में और पुराना केस जो आपको मैंने बताया उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? इसमें और उसमें मेजर डिफरेंस ये है कि इसमें जो पुली है वो फिक्स्ड नहीं है, it is moving with some velocity V P. Pulley वहाँ फिक्स थी, यहाँ पुली फिक्स्ड नहीं है। This is the major difference between them. अब क्या प्रॉब्लम है, अब जरा समझें इसको कि आप कैसे सॉल्व करेंगे। अब तो पंगा है, अब तो एक ग्राउंड पे खड़ा हुआ बंदा को कैसे पता चलेगा कि अल्टीमेटली ये कितना चल रहा है। आपको मैं एक सिंपल बात बताता हूँ, यहाँ पे एक ऑब्जर्वर है मान लो, ठीक है, तो वो देखेगा कि पुली ना, अ, 5 सेंटीमीटर ऊपर गई, जो ब्लॉक है, ठीक है, वो ब्लॉक जो है वो टोटल उसको दिखाई दिया, जो उसको दिखाई दिया कि वो 7 सेंटीमीटर ऊपर गया, पुली गई 5 सेंटीमीटर ऊपर जो उसने देखा, ठीक है, जो ब्लॉक ए है वो उसको दिखाई दिया कि वो 7 सेंटीमीटर ऊपर गया। तो सामने सामने एक बात नजर आती है, इसी तरह से इसको बी ब्लॉक का भी कुछ दिखा, लेकिन पहली बात ये ग्राउंड वाले को जो नजर आया, उसको जो 7 सेंटीमीटर नजर आया वो तो टोटल है कि पुली जितनी ऊपर गई और ये, ये रोप के कारण जितना ऊपर गया, क्योंकि ये दोनों खुद भी मूव कर सकते हैं इस रोप के थ्रू, और जो पुली है वो भी ऊपर जा रही है। तो इसलिए अब इसको समझना थोड़ा सा कंपैरेटिवली डिफिकल्ट हो गया, रिलेटिव हो गया। लेकिन इस बात को हमने थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए एक अंडरस्टैंड करेंगे बात को, क्या, that is, that is, ध्यान देना कि अगर आप ऐसा मान लो, अगर आप ऐसा मान लो कि एक कोई आप इधर खड़े हो जाओ पुली के ऊपर, दिस इज नॉट पॉसिबल, मतलब आप समझो इस बात को ऐसे समझने के लिए कि आपका, आपकी, आपकी मैंने, अ, आपकी मैंने हाइट बहुत कम कर दी, आपको बहुत छोटा कर दिया, ठीक है, आपको मैंने एक, अ, छोटे से इंसेक्ट की जितना कर दिया, तो आप इंसेक्ट बन के इसके ऊपर बैठे हो। Now you are observing, when now you are observing the same holds true, but जो अब आप देख रहे हो ना, जो अब आप देख रहे हो वी ए को, वो तो वी ए नहीं है, वो तो वी ए पी है। और जो यहां पे खड़ा हुआ बंदा है उसके लिए ध्यान देना प्लीज, जो यहां से देख रहा है उसके लिए तो पुली स्टेशनरी है जैसा पहला था, लेकिन अब जो उसको दिखाई दे रहा है उसको हम वी ए नहीं बोल सकते, उसको तो हम बोलेंगे V A P, velocity of A with respect to P. तो उस बंदे को जो यहां पे बैठा हुआ है, वो इंसेक्ट मान लो या आप मान लो, कुछ भी, जो यहां से ऑब्जर्व कर रहा है इस चीज को, उसको लगेगा सेम मोशन जो फिक्स्ड पुली की थी, सेम मोशन लगेगी उसको बिल्कुल। और उसको क्या लगेगा, वही जो पहले आपने लिखा था ये। और इधर से ही हमने निकाल लिया, रिलेटिव वेलोसिटी पड़ी हुई है हमने, हमने लिखा V A minus V P is equal to minus of V P, V B minus V P. अगर आप ध्यान दो यहां पे तो ये बन गया two V P is equal to V A plus V P. So V P equal to V A plus V B upon two. You need not derive it again. आप ये फॉर्मूला आपके लिए याद रखना है आपने। And same holds true for, ये वेलोसिटी के लिए नहीं, ये डिस्प्लेसमेंट के लिए भी करेक्ट है। क्या? X P equal to X A plus X B upon two, ये एक्सेलरेशन के लिए भी ट्रू है। A P equal to A A plus A B upon two. तो ये सबके लिए, सबके लिए ये करेक्ट है, किसी एक के लिए नहीं है। तो इसकी कहानी ये खत्म हो गई। नेक्स्ट प्रॉब्लम पे चलते हैं, वो इसकी, इसकी प्रैक्टिस करते हैं जरा। This is our next problem. इस प्रॉब्लम में अगर आप देखोगे, व्हाट यू कैन ऑब्जर्व, पुली चल रही है, पुली चल रही है तो हमारे को फॉर्मूला बड़े अच्छे से आता है, फॉर्मूला आता है, लेकिन उससे पहले वी ए लिख लो कितना है, वी बी निकालना है आपने, वी बी निकालना है, वी ए बताओ कितना है, V A is equal to है minus two metre per second. आपको पता चलना चाहिए माइनस क्यों नीचे है, इसलिए minus, sign conventions, sign conventions बोलते हैं, नीचे वाले को हम पॉजिटिव लेते हैं, सॉरी नेगेटिव लेते हैं। वी बी, वी बी तो निकालना है, हमें क्या मालूम, कुछ भी एज्यूम कर लो, कोई डरने वाली बात नहीं है, कुछ भी एज्यूम कर लो। ऊपर कर लिया मैंने, मैंने ऊपर कर लिया, ठीक है। अगर हमारी डायरेक्शन गलत होगी जो हमने एज्यूम की होगी, अपने आप आंसर नेगेटिव आ जाएगा, घबराना नहीं। ये मैंने ऊपर क्यों लिया, मेरी मर्जी, कंप्लीटली मेरी मर्जी।
जो मन करे वो लो, ठीक है। फिर वी बी इक्वल टू कितना लिखेंगे, प्लस वी बी, नहीं मालूम है अभी। V P equal to plus twenty, so use the formula. What is the formula? What is the formula? देखो V P sorry equal to V P equal to V A plus V B upon two. V B का आंसर आया plus forty two. Plus forty two का मतलब है जो हमने डायरेक्शन ली है वो करेक्ट है, जो हमने डायरेक्शन ली है वो करेक्ट है। अगर किसी ने नीचे की तरफ डायरेक्शन ली होती तो वो माइनस वी बी लिखता, उसका आंसर क्या आता, minus forty two. Minus forty two आता तो वो बोलता कि जो मैंने डायरेक्शन रिज्यूम की थी वो गलत है, मैंने तो नीचे ली थी तो ऊपर कर दे, तो एक ही बात है। तो घबराना नहीं है, तभी ये क्लियरली मैंने लिखा मेरी मर्जी, ठीक है। तो कहीं घबराना नहीं कि ये कहां से सर ने ले लिया ऊपर, ठीक है। आप नीचे भी ले सकते हो, आप नीचे भी ले सकते हो, ठीक है। प्लीज ध्यान, ध्यान देना इस चीज को, ठीक है। तो वी बी इक्वल टू कितना लिखोगे आप, forty two, forty two metre per second is the answer. Next question करेंगे अब हम। इस क्वेश्चन को देखो, इस क्वेश्चन के अंदर क्या करना है, वी ए निकालना है, लेकिन इसका ये वाला एंड क्या है, फिक्स है, यानी कि वी बी कितना है, जीरो है। वी बी कितना है, जीरो है। वी ए निकालना है मुझे यहां, तो वी बी जीरो है, तो सबसे पहले तो मैं लिखूंगा वी बी जीरो है, V P equal to plus ten है, और उसके बाद, और उसके बाद मैं फॉर्मूला यूज करूंगा V P equal to, V P equal to V A plus V B upon two. जल्दी जल्दी, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है। वी बी सीधा सीधा जीरो ले लेना है आपने, सीधा जैसे जीरो लिया आपने तो V P equal to V A upon two आ गया, सीधा सीधा लिख सकते थे आप। तो वी ए अपॉन टू आ गया तो आपका V A equal to two V P आ गया, तो सीधा सीधा आंसर आ गया V A equal to plus twenty, V A equal to plus twenty metre per second, this is the answer. तो प्लस ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड जब आंसर आ गया, this is our next problem. लगभग सेम है, एक्सेलरेशन की बात करके कोई डरना नहीं है, जो रिलेशन आपके वेलोसिटी के हैं वही रिलेशन आपके एक्सेलरेशन के लिए भी इस CONSTRAINT MOTION में होल्ड करेंगे, तो नीड not worry. अभी हमने सेम क्वेश्चन किया, ठीक है, तो आपको ये आना चाहिए करना, हमें बड़े अच्छे से मालूम है A P is equal to A A plus A B upon two, ठीक है। ए पी कितना है निकालना है मुझे, एक ए ए कितना है प्लस ए, डायरेक्शन देख सकते हो आप, अपॉन टू, ए बी कितना है जीरो, जीरो क्यों, क्योंकि फिक्स्ड है, तो ये आंसर आ गया, एज सिंपल एज दैट, कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर।
This is our next problem. और यहाँ पे अब हमने क्या करना है, वीसी की वैल्यू फाइंड करनी है। फाइंड वीसी, वेलोसिटी ऑफ, वो कुछ भी पूछ सकता है आपसे। आप इसमें देखो ध्यान से, ये वाली पुली आपकी फिक्स्ड है जिसकी खुद की वेलोसिटी जीरो है, बट ये दोनों की फिक्स्ड नहीं है। ये दिख रहा है ना सामने, यहाँ पे यहाँ जुड़ी हुई है, ये थोड़ा ना जुड़ी हुई है, ये तो ऊपर नीचे जा सकता है यहाँ से। तो इसलिए जो पुली ये ऊपर वाली है, दिस इज फिक्स्ड, इसकी खुद की वेलोसिटी जीरो है, इसकी खुद की वेलोसिटी जीरो है, बट ये जो पुलीज नीचे दो लगी हुई हैं, इन दोनों की, इन दोनों की वेलोसिटी है। फाइन। अब हम क्या करेंगे, जरा ध्यान देना। सबसे पहले लिख लेते हैं, हम इस, इस सेक्शन को पहले उठा रहे हैं, ये वाला, ये वाली पुली उठा रहे हैं। आप बोलोगे यही क्यों उठा रहे हो, क्योंकि हमें दो चीजें मालूम होंगी तो तीसरी निकलेगी ना। तो यहाँ पे डायरेक्टली नजर आ रहा है दो चीजें मालूम है हमें, तो इसलिए हम यहाँ पे इसको यूज करके, इस सेक्शन को यूज करके हम निकाल लेंगे। कैसे, मैं लिखता हूं, आप अच्छे से समझना। V A equal to minus four, V B equal to minus seven, so, so, so V P one, आपको समझ आ गया होगा मैंने पी वन किसको बोला, इसको बोला पी वन, अपनी मर्जी है जिसको मर्जी बोलो, इसको पी टू मान लो, let it be P three, V P three zero है, यहां लिख देता हूं V P three equal to zero है, तो वी पी वन कितना आ गया, V P one is equal to minus eleven upon two. Clear नजर आ गया हमें कितना, माइनस इलेवन अपॉन टू। कैसे eleven upon two, four plus seven, four दोनों माइनस हैं, तो V A plus V B upon two, तो minus, minus eleven upon two, मतलब ये जो वी पी है ये कितनी स्पीड से नीचे आ रहा है, नीचे आ, ये भी नीचे आ रहा है तभी माइनस आंसर आया, तो माइनस इलेवन अपॉन टू, तो ये माइनस इलेवन पॉइंट टू आ गया, ये आंसर आपका माइनस इलेवन अपॉन टू, रहने दो वो लिखा हुआ है हमने, ठीक है। अगर ये माइनस इलेवन पॉइंट टू है तो ये ऊपर जाएगा minus eleven point two, sorry plus eleven point two, लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्शन बना दी मैंने। तो वी पी टू निकल गया आपका। So V P two equal to कितना होगा, क्योंकि देखो ना ये फिक्स्ड है, इसका तो कोई कहानी नहीं, तो इसके साथ तो बस यही दोनों स्ट्रिंग अटैच्ड हैं। अगर ये नीचे जा रहा है तो ये ऊपर जा रहा होगा, इसकी वेलोसिटी अभी तुमने निकाली कितनी, माइनस इलेवन अपॉन टू, तो वी पी टू कितना होगा, प्लस इलेवन अपॉन टू। जब आपको प्लस इलेवन अपॉन टू पता चल गया तो आपको दिख रहा है सामने सामने कि अब आपको वीसी भी पता चल जाएगा, अब आपको वीसी भी पता चल जाएगा। आप ये नोट कर लो ये सब चीज, ठीक है। और फिर मैं इसके बाद लिखूंगा आपको, इसके साथ ही लिख देता हूं कि आपका ये वीपी टू लिखो रिलेशन, देखो V P two equal to लिखो, V P two equal to V D plus V C upon two. V किसकी बात कर रहा हूं, V P two equal to V D plus V C upon two, ठीक है। वी पी टू अभी आपने बोला प्लस या माइनस, प्लस है। वी डी कितना है, प्लस सिक्स है, V C upon two, that's it, that's it. This is the next problem. इसके अंदर आप देख सकते हो सबसे पहली चीज कि यहाँ पे नीचे वी एक छोटा सा ब्लॉक दिया है, इसके अंदर मैंने ए लिखा नहीं है क्योंकि छोटी फिगर थी यहाँ। आप यहाँ पे एक चीज ऑब्जर्व कर सकते हो सब लोग कि ये वी ए है तो अल्टीमेटली ये नीचे जा रहा है। आप कैलकुलेट करो अच्छे से कि आपका, आपका ये, इसको पी वन लिख दो ना, हम नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो इसको पी वन लिख देते हैं, इसको पी टू लिख देते हैं, इसको पी थ्री लिख देते हैं, इसको पी फोर लिख देते हैं। आप अपने पास नोट कर लो ये P one, P two, P three, P four. मैं मिटा रहा हूं क्योंकि मेरे को जगह कम है, इसलिए पी वन लिख दिया। पी वन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है हमें, तो पी वन कैलकुलेट करने के लिए what we need to do, what we need to do, हम क्या करेंगे, V P one is equal to, आपको सामने सामने नजर आ रहा है अभी, V A plus V B upon two, V B zero है, वी ए माइनस टेन है, and it has to be, देखो अभी मैं बताता हूं आपको, इसलिए आपका ये वाला पॉइंट नीचे जा रहा है, ठीक है, आपका ये पॉइंट नीचे जा रहा है, कितनी स्पीड से, फाइव से। अब नहीं लिखना माइनस फाइव, तो नीचे है इसलिए फाइव, जब एरो डाल दिया आपने फिर नहीं माइनस फाइव लिखना है। तो V P one is equal to five निकाला हमने, माइनस फाइव कैलकुलेट किया क्योंकि वी ए जो है वो माइनस टेन है, जो वी ए है वो माइनस टेन है क्यों, बिकॉज इट इज डाउनवर्ड्स, ठीक है। तो वी पी वन कितना आ गया, five metre per second, five metre per second. जब हम यहां पहुंचे फाइव मीटर पर सेकेंड पे तो आपको नजर आना चाहिए कि अब ये भी, ये भी इधर की तरफ ही होगा, और ये कितना होगा, टू पॉइंट फाइव। क्यों होगा टू पॉइंट फाइव, चेक करो, सेम, सेम रीजंस, सेम रीजंस। इस पुली का ये वाला एंड क्या है, फिक्स्ड है, जीरो है। दूसरे वाला एंड कितना है, माइनस फाइव है, माइनस फाइव अपॉन टू फिर से आधा हो गया, कितना आएगा, minus two point five. It comes out to be minus two point five. When it is minus two point five, it has to be minus two point five. ये भी इधर जा रहा होगा माइनस टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये माइनस टू पॉइंट फाइव। अब, अब आपका सिर्फ इतना सा के, ये वाला केस बचा है सिर्फ, इधर से आपने वीबी निकालना है, नॉट अ बिग इशू, ठीक है। कैसे मैं बताऊं आपको, ये लिखूंगा मैं V P four is equal to, V P four is equal to कितना, टू पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड लिखते रहना, ठीक है, यूनिट्स तो पता ही है आपको। तो V P four equal to two point five, so V P four equal to V B plus zero, ये जीरो है, इस पॉइंट पे जीरो है, तो इसलिए वी बी अपॉन टू क्या लिखेंगे, V P four is equal to V B upon two. तो V B is equal to कितना हो गया, two into V P four यानी five. So this answer comes out to be five metre पर सेकेंड। फाइव मीटर पर सेकेंड आपने इसका आंसर निकाल लिया, ठीक है। चलो नेक्स्ट करते हैं। This is our next problem. इसको भी इसी मेथड से सॉल्व करेंगे, कोई मुश्किल नहीं है। आपको वैसे इसको खुद ट्राई करना चाहिए, उसके बाद देखना चाहिए सोल्यूशन को, ठीक है। इसमें है कुछ नहीं, बस ये है कि ये जो मतलब ये तीनों एंड्स जो हैं ये अभी ज़ीरो पे नहीं है क्योंकि ये मूवेबल है, ये एक प्लैंक है, इसके ऊपर आप प्लैंक लिख लेना, P L A N K, plank, ठीक है। वुडन प्लैंक है मान लो, कोई भी प्लैंक हो, आपको प्लैंक से भी मतलब नहीं है, आपको मतलब है कि बस ये मूवेबल है, तो इसलिए इसकी स्पीड कितनी है, माइनस ट्वेंटी। तो ये वाला पॉइंट कितना, minus twenty, this point is minus twenty, this point is also minus twenty, ठीक है। हम ये वाली, ये वाली पुली को लेके चल रहे हैं पहले, क्योंकि इसकी वेलोसिटी मुझे मालूम है कितनी है, जीरो जीरो, इसको पी वन मान लो इस बार, ठीक है, पी वन, तो मैं लिखूंगा V P one is equal to zero which is equal to, ध्यान देना please, which is equal to V P one is equal to क्या लिखेंगे, V P one is equal to minus twenty, ये वाला पॉइंट माइनस ट्वेंटी, दूसरे का पता लगा लेंगे, उसका कुछ भी नाम रख दो, उसका कुछ भी नाम रख दो, कोई भी वी रख देते हैं नाम, प्लस वी अपॉन टू, ठीक है, प्लस वी अपॉन टू, तो प्लस वी अपॉन टू, तो आपको क्या मिल गया, हमने मतलब प्लस वी जब लिखा तो हमने इसकी वेलोसिटी ऊपर मानी है, ध्यान देना जरा, ठीक है। तो इसलिए V P two, V P zero है, जीरो है तो वी इज इक्वल टू कितना आ गया, प्लस ट्वेंटी, तो वी इज इक्वल टू क्या आ गया, plus twenty. So it will move upwards, it will move upwards. तो हमने अपवर्ड लिया था, आंसर पॉजिटिव आया, इसलिए अपवर्ड ही है। आपको कैसे मालूम हमने अपवर्ड लिया, क्योंकि मैंने प्लस we लिखा है यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए इसका आंसर क्या आया आपका अभी, क्योंकि वी पी वन जीरो है, जीरो इंटू टू जीरो होगा, v is equal to plus twenty हो गया। तो ये this is plus twenty and moving upwards, so it is moving upwards. So मैं I, I mark this direction as upwards, ये ऊपर की तरफ आया है। अगर आप ऐसे नहीं, थोड़ा सा जगह कम है हमारे पास, इसलिए हम इसको ऐसे लिख देते हैं कि ये वाला पॉइंट जो है ये ऊपर की तरफ जा रहा है, फाइन। फिर उसके बाद आप देख सकते हो कि आपका अब ये वाली, ये पुली, ये, ये आपकी पी टू पुली हो गई, तो पी टू पुली की आपको वैल्यू मिल गई है कितनी, प्लस ट्वेंटी। तो V P two is equal to plus twenty, V P two is equal to plus twenty, ठीक है, V P two is equal to plus twenty. तो आपको ये वाले, ये, ये वाले एंड की आपको मिल जाएगी, इसके साथ दो कनेक्टेड है ना, जो दो, दो एंड्स होते हैं हर पुली के, ये वाला और ये वाला। अब इस, इस एंड की आपको वेलोसिटी मालूम होनी चाहिए कितनी है, माइनस ट्वेंटी, ठीक है। तो मैं लिख दूंगा plus twenty is equal to दूसरे एंड की कितनी है, minus twenty plus V upon two.
plus V upon two तो इक्वल टू क्या आ गया? फोर्टी फोर्टी प्लस सिक्सटी आ गया, सिक्सटी और वो भी प्लस सिक्सटी, ठीक है, प्लस सिक्सटी तो ऊपर आएगी ये भी, ये भी ऊपर जा रही है, ये वाली वी पी थ्री, ये पी थ्री ऊपर जा रही है कितनी, सिक्सटी के साथ। तो जब सिक्सटी के साथ ऊपर जा रही है पी थ्री सिक्सटी, तो फिर मैं लिखूंगा सिक्सटी इक्वल टू, फिर मैं लिखूंगा सिक्सटी इक्वल टू, ध्यान देना please, sixty equal to minus twenty, ये वाला एंड फिर से माइनस ट्वेंटी नीचे जा रहा है, माइनस ट्वेंटी, वी ए को आप ऊपर मान लो तो plus V A upon two, तो वन ट्वेंटी, तो वी ए आ गया आपका वन फोर्टी, तो V A is one forty metre per second is the answer of this question, ठीक है। तो वन फोर्टी, तो वन फोर्टी मीटर पर सेकेंड इसका आंसर है। इसको अच्छे से अपने पास लिख के रखो। तो V A equal to minus twenty plus V A, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको जगह में कम लग रही है तो मैं अच्छे से लिख देता हूँ। कैसे लिखूंगा इसको, सिक्सटी इक्वल टू, कैसे चले हम, पहले हम यहां से चले, इस, इस वाली पुली को उठाया। क्यों इसको क्यों उठाया, क्योंकि इसका इस एंड का मुझे डिस्प्लेसमेंट मालूम थी माइनस ट्वेंटी, इसकी खुद की कितनी जीरो, तो जीरो इज इक्वल टू ये लिखा हुआ है वो, ठीक है। यहां से मुझे किसकी पता चल गई, इस पुली की, फिर इस पुली के मुझे इस एंड की पता है, फिर मैं इधर से जाऊंगा, एक सीक्वेंस में चलना है, nothing is difficult. So ultimately V A equal to आपका क्या आंसर आ जाएगा, 140 मीटर पर सेकेंड। ये 140 की स्पीड से ऊपर जाएगा, 140 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो इसको भी नोट करो, ठीक है, इसको भी नोट करो। थैंक यू वेरी मच। इतना ही रखेंगे आज के लिए हम, इस, इस वीडियो के अंदर इतना इनफ है। और ये जो सब हमने पढ़ा ना इसके अंदर, it all comes under pulley constraint. ये सारे क्वेश्चंस किसके अंडर आए हैं, पुली कंस्ट्रेंट। आपकी जो नेक्स्ट वीडियो बनेगी इसके ऊपर वो, वो भी इसी तरह के क्वेश्चंस होंगे, लेकिन हम उसको थोड़ा डिफरेंट मेथड से सीखने की कोशिश करेंगे, जहां पे ना एक्चुअली, अम, आपके स्ट्रिंग की लेंथ लंबी हो जाती है ना, तो मतलब एक ही स्ट्रिंग बहुत सी पुलीज के ऊपर घूम घूम के आए ना, तो फिर उसके लिए हम एक और मेथड यूज करते हैं, इफेक्टिव लेंथ मेथड। तो उस मेथड को हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मैं इसमें मिक्स नहीं करना चाहता उसको, तो आप उसको सीखोगे अच्छे से और आपको फिर कमांड बन जाएगी, no problem. Thank you very much.